सुलभा, तुमने नेहा की शादी में सबको फ़ोन किया, सिर्फ मेरी बहन रजनी को ही फ़ोन नहीं किया। ये क्या बात हुई? भला उसे कितना बुरा लगेगा। नमन ने अपनी पत्नी सुलभा से बेहद नाराज़गी भरे स्वर में कहा। ना मैंने फ़ोन किया है, ना मैं करूँगी। आपको करना है तो आप कर लीजिए अपनी लाडली नकचढ़ी बहन को फ़ोन। मैं आपको नहीं रोकूँगी। आईने गुजरा हुआ वक्त नहीं बताया करते। मुझे उनकी ज़्यादतियाँ अच्छी तरह याद हैं। उन्हें फ़ोन करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। हम लोग उनके घर भी हाथ जोड़कर पहुँच जाएँगे। वो तब भी हमारी कीमत नहीं समझेगी, बल्कि बदले में उल्हाने ताने ही देगी। इसलिए उनसे दूर की ही राम राम भली। आना हो तो आए, नहीं तो अपने घर बैठे वैसे भी आकर कौन सा खुशियाँ बिखार देगी। आते ही अपना रोना धोना चालू कर देगी और हमारे घर का माहौल ख़राब कर देगी। हमारे घर में इतने वर्षों बाद खुशियाँ आई हैं और मैं उन्हें किसी की नज़र नहीं लगने दूँगी। तुम्हारे मन में मेरी बहन के लिए इतनी तल्खी, आगे ध्यान रखना कहीं हमारी बहू भी आकर हमारी बेटी के साथ ऐसा ही व्यवहार ना करे। बहू ऐसा व्यवहार तब करेगी जब ननद उसके साथ कुछ गलत करेगी। मैंने अपनी बेटी को ज़बरदस्ती किसी की ज़िंदगी में हस्तक्षेप करना और उसकी खुशियों में आग लगाना नहीं सिखाया है। तुम्हारी बहन तो जब तक यहाँ रही मेरा जीना हराम करके रखा और शादी के बाद भी उसके स्वभाव में रत्ती भर का फ़र्क नहीं आया। तुम्हारी माँ भी उन्हें कभी रोकती टोकती नहीं थी, उसी का नतीजा है। अब भूल भी जाओ पुरानी बातों को, जितना याद रखोगी उतना ही कष्ट होगा। कैसे भूल जाऊँ कि उसने खून के आँसू रुलाया है मुझे। जब भी याद आता है सब कुछ तन बदन सुलग उठता है। आपको याद है जब मैं ब्याह कर आई थी, मैं और रजनी हम उम्र थे, लेकिन उससे बिल्कुल बच्ची की तरह और मुझसे बिल्कुल बड़े बुजुर्गों की तरह व्यवहार किया जाता। जैसे ही मेरा बक्सा खोला गया, उसने हर सामान में नुक्ताचीनी निकाली और मेरे माता पिता को खूब खरी खोटी सुनाई सबके सामने। और उसके बावजूद मेरी सबसे अच्छी साड़ी उसने तुरंत ले ली थी। ससुराल में ननद देवर होते हैं तो नई नवेली बहू को सहयोग करते हैं, लेकिन मेरी ननद मेरे हर सुख से जलती थी। कोई मेरी सुंदरता की तारीफ़ कर दे या मेरे कानों की, तो वो कोई ना कोई बुराई निकाल कर शुरू हो जाती। मैं कुछ पहनूं ओढ़ूं तो उसकी मर्ज़ी से, लिपस्टिक लगाए तो उसकी पसंद से, आपसे हंसूं बोल बोलूं तो तुरंत अपनी माँ से जाकर लगा देती। आपके साथ खाना खाने बैठती तो किसी ना किसी बहाने से उठाकर ही मानती। मंदिर भी जाना हो तो उसे साथ ज़रूर ले जाओ। उसका बस चलता तो शायद रात में भी साथ में ही सोती। जल्दी कमरा छोड़कर जाती ही नहीं। सासू माँ तो इतना ध्यान नहीं देती थी, लेकिन वो जैसे ही महीने का सामान आता, मेवे मिश्री नाश्ता सब ताले में रख देती। आप भूल से भी कोई सामान ले आते तो वो सब रख लेती। ये सब तो चलता है जी, लेकिन मेरे मायके वालों का अपमान मैं नहीं भूल सकती। मेरे भाई पिताजी की बेइज्जती सबके सामने कर देती थी और हर समय मेरे पीछे पीछे लगी रहती थी कि कहीं मैं अपने मायके कुछ भेज ना दूं, कोई बात ना कर लूं। हद तो तब हो गई जब मेरे बच्चे हुए और वो उनसे भी बराबरी कर दी। शादी के बाद भी उन्होंने कहाँ चैन से जीने दिया। ससुराल से लड़ झगड़ कर मायके में ही पड़ी रहती और हर समय यही रोना, ये नहीं दिया, वो नहीं दिया। उन्हें कुछ देने की ज़रूरत ही कहाँ पड़ती थी, वो तो खुद ही सब बटोर कर ले जाती। अब वो अगर शादी में आ भी गई तो वो नेहा का हर लेन देन का सामान देकर यही तुलना करेगी कि ऐसी चीज़ मुझे नहीं दी, अपनी बेटी को दे रही हैं और रोना धोना मचाएगी कि माता पिता के नहीं रहने पर भाई भाभी उन्हें मान सम्मान नहीं देते, उनको ढंग से लेते देते नहीं। वो मैं बिल्कुल नहीं चाहती। आप जो देंगे आपको बदले में वही मिलेगा, बस इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं कहना। शांति से आएगी जाएगी तो शर्माती, वरना कोई बात नहीं। नमन भी समझ गया कि रजनी के दिए जख्म सुलभा के दिल में बहुत गहरे हैं, इसलिए जिद नहीं की और खुद ही फ़ोन करके चल दिया। लेकिन मन ही मन सोच लिया कि बहन को अपनी बेटी की खुशियों पर नज़र नहीं लगाने देगा, इज्जत से आएगी तो इज्जत मिलेगी। यह कहानी कीर्ति मह्रोत्रा द्वारा लिखी गई है। पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।